और हमने सबने रेफरेंस बुक्स ही पढ़ा है। तो 125 क्वेश्चन में से 60 क्वेश्चन की तो तैयारी करनी नहीं है। Hello friends, welcome to doctor PK classes. तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे GPAT और NIPER 2025 के लिए बेस्ट प्रिपरेशन Strategy क्या होने वाली है। तो बेसिकली इस वीडियो में मैं आपके सामने फैक्ट्स रखूंगा, उनको एनालाइज करके आपको डिसीजन लेना है कि आपको किस डायरेक्शन में वर्क करना है जिससे आपका जो GPAT और NIPER है उसमें बेस्ट रिजल्ट आए। सो लेट्स मूव फर्दर। तो यहाँ पर एक मैं डिस्क्लेमर तुमको देना चाहूंगा, no capsule available for any exam. किसी भी एग्जाम के लिए कोई भी कैप्सूल या फिर शॉर्टकट अवेलेबल नहीं है। Hard work and dedication is the key to success. यदि आपको हार्ड वर्क आता है, आपको करना है, आपको स्मार्ट वर्क आता है, then you can definitely in the right path. तो इस वीडियो में हम लोग कौन-कौन से पॉइंट्स कवर करने वाले हैं तो उसको पहले देख लेते हैं पॉइंट वाइज, फिर एक एक पॉइंट पे अंदर घुसेंगे। ये वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो जाए, बट कंप्लीट देखना, और नहीं देखने वाले हो तो भाई तुम्हारा तो वैसे भी तुम्हारी मर्जी है। तो सबसे पहला चीज, सेमेस्टर के साथ कैसे करूं मैं प्रिपरेशन GPAT और NIPER का, इस सिंड्रोम से बाहर निकलना होगा। ये सिंड्रोम नहीं होना चाहिए। ये सिंड्रोम है कि सेमेस्टर के साथ मैं कैसे करूं, निकल जाओ यहीं पर वीडियो से भग जाओ। चलो अब आगे बाल, आगे हम लोग बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको देखना है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कैसे होते हैं, क्या होते हैं, सेल्फ स्टडी के लिए बेस्ट बुक कौन से होते हैं, हमें रेफरेंस बुक पढ़ना है या फिर हमें कॉम्पिटिटिव बुक पढ़ना है, उन सब का डिटेल्स में यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा बहुत सारे हम लोग एक्सरसाइज भी करवाऊंगा मैं तुम लोग को। फिर रेगुलर असेसमेंट टेस्ट कैसे करना है, क्या करना है, उनका क्या सिग्निफिकेंस है, कोचिंग हमें चाहिए या फिर सेल्फ स्टडी करनी चाहिए, ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन कोचिंग कौन सा बेस्ट है, इन सब के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे एक एक पॉइंट के बारे में। तो पहला पॉइंट आता है हमारा एग्जाम के पैटर्न को समझ लेते हैं। चूंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे, यहाँ पर नीचे में जो वो है ना कमेंट, वहां पर मैं टाइम स्टैंप लगा दूंगा, पिन कर दूंगा, उसमें क्लिक करके जो पोर्शन आपको देखना है वो देख सकते हो, क्योंकि ये वीडियो लंबा हो सकता है। तो जिनको ऑलरेडी एग्जाम पैटर्न पता होगा वो इस पार्ट को स्किप कर सकते हो। तो GPAT जो है कंडक्ट करता है इस साल से 2024 से NBEMS और PCI के सिलेबस के अकॉर्डिंगली ही इसका सिलेबस होता है। मतलब आपका B. Pharm फर्स्ट से लेकर के एट्थ सेमेस्टर का जो भी सब्जेक्ट है, सारे सब्जेक्ट इसमें क्वेश्चंस में आते हैं, बट उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन कुछ सब्जेक्ट के नहीं आते हैं, कुछ मेजर सब्जेक्ट है, कुछ माइनर सब्जेक्ट है, उसमें से ज्यादातर के क्वेश्चन आते हैं। फिर आता है आपके पास वेबसाइट, ये वेबसाइट का लिंक है। एलिजिबिलिटी क्या है, पहले फोर्थ ईयर या फिर fourth year pass out B Pharm वाले स्टूडेंट देते थे, लेकिन अब 2024 से एलिजिबिलिटी आ गई है। जो student B Pharm third year में है, मतलब अभी जो B. Pharm फिफ्थ सेमेस्टर में है, सिक्स सेमेस्टर में है, उन लोग भी 25 का GPAT दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मतलब आप थर्ड ईयर में क्वालिफाई करोगे तो उसी को लेकर के आप फोर्थ ईयर के बाद में उससे आप एडमिशन ले सकते हो। थर्ड ईयर में मान लो आपका 500 रैंक आया, किसी कारण से फोर्थ ईयर में फिर आपने GPAT दिया, 600 रैंक आया, तो थर्ड ईयर वाला स्कोर कार्ड को इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न क्या होता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, चार ऑप्शन होते हैं, एक सही करना होता है, सही आंसर पे प्लस चार और गलत आंसर पे माइनस वन मार्क्स मिलता है। टोटल क्वेश्चंस 125 होते हैं, तीन घंटे में बनाने होते हैं, टोटल मार्क्स होते हैं 500, ठीक है। टाइम मिलता है आपको तीन घंटे, स्कोर कार्ड की वैलिडिटी रहती है तीन साल। चलो अगले पॉइंट पे चलते हैं, to know the question pattern. आपको जब जीपैट का प्रिपरेशन करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना पड़ेगा। और क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के दो फायदे हैं। पहली बात तो आपका क्वेश्चन पेपर का पैटर्न पता चल जाएगा, दूसरा आपको ये पता चल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तीसरा आपको ये पता चल जाएगा आपको कौन से सब्जेक्ट से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो ये चीज जब आपको पता लग जाएगा तो जब आप सेमेस्टर स्टडी करोगे, फिर B. Pharm के सिलेबस का कहीं पर भी कोई भी स्टडी करोगे तो आपका फोकस वहां पर जाएगा, अच्छा ये जीपैट में आ सकता है या फिर नहीं आ सकता है। चलो तो सबसे पहला आपका स्टेप होना चाहिए solve last five year question paper. अब आपको ये मन में डाउट आएगा कि ये लास्ट पांच साल का क्वेश्चन पेपर मुझे कैसे मिलेगा, तो ये सब चीज फ्रीली अवेलेबल है। कैसे अवेलेबल है? आपको Dr. PK Classes dot com में जाना है या फिर Dr. PK Classes का ऐप डाउनलोड करना और यहाँ पर कोर्सेस में जाना। ये वेबसाइट से जाना आसान होता है। कोर्सेस में जाने के बाद नीचे जाते जाना, नीचे जाते जाना, यहाँ पर देखो GPAT 2010 to 2024 previous year questions 15 साल का पूरा कंप्लीटली फ्री है। इसमें क्लिक करना, ठीक है। इसमें क्लिक करने के बाद get this course for free करना। इस आईडी पे मैंने ऑलरेडी फ्री ले रखा है, तुम एक क्लिक में तुमको फ्री में मिल जाएगा पांच सेकंड में, ठीक है। उसके बाद फिर तुम्हारे पास यहाँ पर जाओगे तो previous year GPAT question paper यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये क्विज के फॉर्म में आ जाएगा। 2024 का देखना है, स्टार्ट क्विज, ठीक है। स्टार्ट क्विज करोगे, ऐसे स्टार्ट करोगे तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिख जाएगा और यहीं पर इसका आंसर देखना चाहते हो इमीडिएटली तो इसका कौन सा आंसर है सब देख सकते हो। 2024, 23, 23, 23 में दो शिफ्ट में था, 22, 21, ये पूरा पांच क्वेश्चन पेपर डला हुआ है। मीनवाइल इसका पीडीएफ भी देखना है तो ये पीडीएफ भी यहाँ पर डला हुआ है। ये पीडीएफ अभी यहाँ पर डला हुआ है, इसको तुम डाउनलोड कर सकते हो। 23, 22, 24 का भी, भी डाल दूंगा। ये सारे पीडीएफ यहाँ पर डले हुए हैं 2010 से लेकर के अब तक के, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा Dr. PK Classes से। चलो अब आगे, आगे हम लोग करते हैं, ये वाला मैटर आपका सॉल्व हो गया। फिर आता है भाई all topics versus important topics, ठीक है। हमें कौन से टॉपिक्स को पढ़ना है। लास्ट पांच साल के तुम क्वेश्चन पेपर पढ़ोगे तो तुमको एक चीज समझ में आ जाएगा कि भाई हाँ भाई क्वेश्चन पेपर आ रहा है फार्मास्यूटिकल टेक्नोलॉजी में तो मैक्सिमम क्वेश्चन तो तुम्हारा टेबलेट से आ रहा है, पेरेंटरल से आ रहा है, प्री फार्मुलेशन से आ रहा है और तुम्हारा कैप्सूल से आ रहा है। मतलब मान लो फार्मास्यूटिकल टेक्नोलॉजी से पंद्रह क्वेश्चन बनते हैं तो दस क्वेश्चन या फिर ग्यारह क्वेश्चन तो इन्हीं टॉपिक्स में आ रहे हैं, तो इनको एकदम भर भर के डेप्थ में पढ़ो। बाकी चार, चार क्वेश्चन जो आ रहे हैं, पांच क्वेश्चन आ रहे हैं, वो दूसरे टॉपिक से आ रहे हैं, तो उसको थोड़ा सा सुपरफिशियली पढ़ोगे तब भी तुम्हारा काम चल जाएगा। तो इसको बोला जाता है भाई स्मार्ट स्टडी। ये तुम्हारे को कैसे पता चलेगा? या तो तुम खुद से ये सारे क्वेश्चंस दस पंद्रह साल के सॉल्व कर लो, एटलीस्ट पांच साल के तो कर ही लो, तो तुमको पता लग जाएगा कि जितने भी हमारे पास सिलेबस है, जो हमारे पास हंड्रेड परसेंट सिलेबस है ठीक है, हंड्रेड परसेंट सिलेबस में से तुम सिक्सटी परसेंट सिलेबस करोगे, सिक्सटी परसेंट सिलेबस करोगे तो इसी में से, इसी सिलेबस में से लगभग तुम्हारे पास एक सौ दस क्वेश्चंस बनते हैं। एक सौ दस क्वेश्चन इसी सिलेबस में से बनते हैं। तो तुम ये सिक्सटी परसेंट सिलेबस करने जाओ पहले, बाकी के चालीस परसेंट बाद में करना, जिसमें से पंद्रह या बीस क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा आ रहे होंगे। एक सौ दस क्वेश्चन का तुम सही करते हो तो तुम चार सौ चालीस नंबर ला सकते हो, जो आज तक इतिहास में किसी ने नहीं लाया। मतलब तुम ऑल इंडिया रैंक वन तक पहुंच सकते हो। लेकिन तुम्हारा दिक्कत क्या होता है बहुत लोग का, यार हमें तो पूरा सिलेबस करना है, ठीक है, हमें तो पूरा सिलेबस करना है, मुझे तो रैंक वन ही लाना है, मुझे अंडर हंड्रेड लाना है, तो मुझे पूरा सिलेबस करना पड़ेगा। नहीं भाई, ऐसा नहीं है। वो सब लोग, कोई किसी के लिए पॉसिबल नहीं है यार। फर्स्ट टू एट सेमेस्टर इकट्ठे तुम पढ़ लो, सारी चीज यहाँ पर रिटेन कर लो, पॉसिबल नहीं है। सब लोग परसेंटेज गेम पे जाते हैं, ठीक है। ये जेई या फिर नीट एग्जाम नहीं है जिसमें फुल आउट ऑफ फुल आ रहा है, ठीक है। ये gpat exam है, इसमें बहुत बड़ा सिलेबस होता है, तो उसको पूरा कंप्लीट करना पॉसिबल नहीं है। आपको कुछ इंपॉर्टेंट, मतलब जब सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट सिलेबस है, ज्यादा से ज्यादा तुम कर लोगे तो एट्टी परसेंट कर लोगे, कोई भी और रैंक वन भी होगा वो भी एट्टी परसेंट ज्यादा कर ही नहीं रहा, तो वो चीज तुमको करना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट सिलेबस। अब हम लोग बात आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे कि भाई हमको रेफरेंस बुक्स पढ़नी चाहिए या फिर हमें, अ, कॉम्पिटिटिव बुक्स पढ़नी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर टॉपर्स का सीक्रेट मैं बताता हूँ। टॉपर्स लोग क्या बोलते हैं कि हाँ भाई हमने रेफरेंस बुक पढ़ी, ठीक है, तो उसमें देखोगे ना टॉप हंड्रेड में से दो चार पांच लोगों ने रेफरेंस बुक पढ़ी होगी, बाकी सबने कॉम्पिटिटिव बुक ही पढ़ा होगा। रीजन उसका मैं बताता हूं। और देखो क्या होता है कि कोई रैंक वन आ गया, रैंक वन आने के बाद उसको जहां से वो कोचिंग किया रहेगा वहां पर उसका इंटरव्यू लेंगे तो बोला कि हाँ भाई मैंने आपका बुक पढ़ा था, आपका मॉड्यूल पढ़ा था, वो उसको बोलना प-, पड़ेगा, वही बोलेगा। और कहीं पर बताएगा किसी को तो बोलेगा नहीं भाई मैं तो रेफरेंस बुक भी पढ़ा था, ये है वो है, दुनिया भर की चीजें। अब प्रैक्टिकल चीजों पे आते हैं, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाओ। कोई बंदा B. Pharm फर्स्ट सेमेस्टर से रेफरेंस बुक वगैरह पढ़ रहा है तो ठीक है, हम उसको मान सकते हैं कि भाई वो तो पढ़ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और आपको फर्स्ट सेमेस्टर से रेफरेंस बुक पढ़नी है तो कम से कम चार साल में आपको एक डेढ़ लाख रुपए का बुक खरीदना पड़ेगा, अपने पास बुक होंगी तो उतना खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है, जो एक पॉसिबिलिटी थोड़ी सी कम ही दिखती है, बहुत लोग तो उसको नहीं करते हैं। तो अब क्या होगा, डेफिनेटली रेफरेंस बुक या फिर कॉम्पिटिटिव बुक में अच्छा कौन है, रेफरेंस बुक अच्छा है। लेकिन अब देखो कि तुम्हारे पास लिमिटेड टाइम है, स्पेशली तुम gpat 2025 का प्रिपरेशन कर रहे हो, 26 का प्रिपरेशन कर रहे हो, मतलब अभी थर्ड ईयर या फिर फोर्थ ईयर में आ चुके हो, तुम्हारे पास इतना टाइम नहीं है कि तुम रेफरेंस बुक पढ़ो। प्रैक्टिकली इस चीज को कर करके देखते हैं, इसको तुम करके देखना, ठीक है।
अब हमारे पास यहाँ पर है इंडस्ट्रियल Pharmacy के लिए, मतलब फार्मास्यूटिकल टेक्नोलॉजी के लिए तुम्हारे पास क्या है, लैकमैन की बुक है, ठीक है, लिबरमैन एंड लैकमैन वाली, ये वाली बुक हम लोग देखते हैं, ठीक है। ये वाली लैकमैन की बुक है, बेस्ट बुक है, इसका अल्टरनेटिव है नहीं, ठीक है, इसको कोई बुक पछाड़ नहीं सकता है, ठीक है, इसको पछाड़ना भी नहीं चाहिए। तो अब इसको उठा करके तुम पढ़ना, ठीक है, टैबलेट का चैप्टर इसको उठा करके पढ़ना। उसके बाद फिर हमारा कॉम्पिटिटिव बुक आता है अनलॉक GPAT, इसका टैबलेट उठा करके पढ़ना, दोनों को तुम पढ़ना, इसको कितना टाइम लगता है और इसको पढ़ने में कितना टाइम लगता है वो देखना। साथ में तुम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी सॉल्व करके देखना, इसको पढ़ने के बाद, इसको पढ़ने के बाद, इसमें तुमको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस वगैरह भी कैसे आए क्या है सब दिख जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर दोनों पढ़ने के बाद तुम एनालाइज करना कि तुम्हारे लिए कौन सा फिट बैठता है, तुम्हारे लिए रेफरेंस बुक फिट बैठता है तो तुम रेफरेंस पढ़ना, तुम्हारे लिए अनलॉक GPAT फिट, फिट बैठता है, बैठता है तो उसको पढ़ना। अब ये अनलॉक GPAT बुक तुमको मिलेगा कैसे भाई, ठीक है, तो इसमें मैंने क्या किया है, अगेन तुम कोर्सेस में जाना, कोर्सेस में जाने के बाद यहाँ पर देखोगे free sample PDF preview unlock GPAT book का सेकंड एडिशन का हमने डाला हुआ है पांचों सेट का। तो इसमें जाना, get this course for free करना, आपको ये पांच सेकंड में मिल जाएगा, बिल्कुल ये देखो पांच सेकंड में आपको मिल गया, ठीक है। अब इसमें देखोगे टैबलेट कंप्लीट चैप्टर प्रीव्यू, इसको क्लिक करना, इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हो, चाहो तो डाउनलोड कर लेना इस तरीके से। तो ये अनलॉक GPAT बुक है, फर्स्ट पेज में यहाँ पर लिखा हुआ है कि gpat 2024 में 110 क्वेश्चन इसमें से आए थे, ठीक है। इसका मतलब ऑल इंडिया रैंक वन ला सकते हो तुम। अब यहाँ पर इसका कंटेंट्स वगैरह सब दिखेगा। अब यहाँ पर टेबलेट का चैप्टर चालू होगा, तो यहाँ पर देखो थ्योरी देखो, ठीक है, जो भी थ्योरी यहाँ पर लिखा हुआ है प्रॉपरली टेबुलर फॉर्म में बहुत अच्छे से लिखा हुआ है। और जब भी कोई भी चीज लिखा होगा तो उसके सामने फॉर एग्जांपल च्यूएबल टेबलेट है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन कब है, GPAT 2014 में आए। अब इसके सबसे आखिरी में चले जाओ, पूरा थ्योरी पढ़ते पढ़ते सबसे लास्ट में चले जाते हैं अपन, तो यहाँ पर आपको दिखेगा multiple choice questions up to year wise दिखेगा क्वेश्चन 2024, 23, 22, ऐसे करके पूरा क्वेश्चन दिखेगा। उसके बाद फिर उसके ऑप्शंस दिखेंगे और उसका आंसर की यहीं पर दिखेगा। अगर किसी क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन की जरूरत पड़ेगी वो एक्सप्लेनेशन भी दिखेगा, अदरवाइज वहां पर थ्योरी में जो ईयर है वहीं पर वो एक्सप्लेन कर दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल च्यूएबल टेबलेट से रिलेटेड क्वेश्चन वहां कब देखा था हमने, 2014 में देखा था। तो यहाँ पर च्यूएबल टेबलेट से ये देखो, which of the following is not added to chewing tablet, answer is B disintegrant. ये वाला क्वेश्चन आया हुआ था, तो तुरंत आप 10 सेकंड में पता लगा सकते हो इस बुक को पढ़ करके कि कौन सा क्वेश्चन कब आया था। अब हम लोग रेफरेंस बुक पे आते हैं थोड़ा सा, फिर हम लोग और चीजों पे बात करेंगे। तो तुमको रेफरेंस बुक पढ़ना है कि वो पढ़ना है, तुमको अनलॉक GPAT बुक पढ़ना है, फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव बुक, वो तुम्हारा कंप्लीटली तुम्हारा डिसीजन है, ठीक है।
अब तुमको ये सारे रेफरेंस बुक पढ़ने हैं, ये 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 तो इसमें तो बहुत सारा पैसा होगा, तुम्हारे को लगेगा अपना बुक खरीदना चाहिए और तुमको डेफिनेटली तुम अफोर्ड कर सकते हो तो खरीदना चाहिए। और तुम फ़र्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में हो और रेफरेंस बुक पढ़ सकते हो then well and good. Otherwise तुमको ये अल्फ्रेड मार्टिन की जो बुक आती है, ठीक है, फ़िज़िकल Pharmacy के, इससे रिलेटेड फ़िज़िकल Pharmacy से तुम्हारे को आठ से दस क्वेश्चन आएँगे और आठ से दस क्वेश्चन के लिए तुमको कंप्लीट बुक पढ़ना पड़ेगा। तो तुम बाकी के लिए कब पढ़ोगे भैया? तुमको 125 क्वेश्चन है तो 125 क्वेश्चन में से 60 क्वेश्चन की तो तैयारी करनी नहीं है, तुमको कम से कम 100 से ऊपर क्वेश्चन की तैयारी करनी है। तो ऐसे चीज़ पढ़ोगे ना जहाँ से तुम्हारा सिलेबस कंप्लीट हो जाए। और देखो जीपैट का उतना भी कोई बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आता है, बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, तो तुमको जो बहुत ज़्यादा डेप्थ साइंटिफिक टाइप का बहुत ज़्यादा डेप्थ नॉलेज नहीं चाहिए। वैसे बहुत ज़्यादा डेप्थ वाले क्वेश्चन तुम्हारे को मुश्किल से 10 आएँगे, तो तुम्हारे पास 115 से लेकर के 110 क्वेश्चन बनाने का स्कोप रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो एक बार ये ट्राई करके देख लेना, तुम एक बार लैकमैन पढ़ लेना और एक बार अनलॉक जीपैट बुक से पढ़ लेना, जिसका फ्री तुमको कैसे मिलेगा मैंने बता दिया। एक और चीज यहाँ पर मैं बता देता हूँ, अनलॉक जीपैट बुक में क्या है, ऑथर्स कौन कौन है। एक तो मैं हूं, मेरे को जानते हो, आकांक्षा गोयल, इसमें देखोगे gold medalist in B Pharm, gold medalist in M Pharm, NIPER Mohali से एमएस फार्मास्यूटिक्स, उसका जीपैट रैंक 12 है और NIPER रैंक 8 है। उसके फिर Devendra Kodati sir, all India rank 104, GATE 2006 और 7 क्वालिफाइड, NIPER क्वालिफाइड। उसके पीपी जॉन सर, ठीक है, उनको 17 इयर्स का एक्सपीरियंस है और उसके फिर गेट, जीआरई, टफेल क्वालिफाइड। फिर Dharmendra sir, all India rank 178, 14 year का एक्सपीरियंस। तो हम हम सबने इस बुक को लिखने के लिए पाँच वॉल्यूम है, तो इस पाँच वॉल्यूम को लिखने के लिए, पूरा इसको लिखने के लिए हम सबने अपना दो दो साल लगाया है। मतलब इतने लोग, इतने एक्सपीरियंस लोग, जो वेल क्वालिफाइड लोग हैं, सबका दो दो साल लगा, मतलब इसको लिखने में हमें दस साल लगे और हमने सबने रेफरेंस बुक्स ही पढ़ा है, वहाँ से पढ़ करके ये बुक्स हमने लिखा हुआ है। तो डेफिनेटली तुम नोट्स वगैरह फिर कुछ बनाने जाओगे तो I don't think इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है कि तुम इससे बेटर कुछ चीज बना दो, ठीक है। और बनाओगे भी तो साल नहीं तो पाँच साल लगेंगे ही, ठीक है। अब इस बुक में क्या है, कैसा है, देखना है तुमको, पूरा पूरा बुक देखना है उसका सैंपल। तो अनलॉक जीपैट एडिशन टू 2024 यहीं पर जहाँ टेबलेट है उसी के ऊपर में देखोगे, सैंपल में क्लिक करोगे तो ये पूरा 279 पेज का सैंपल है। ये बुक का टोटल जो पेजेस है लगभग 1800 पेज है, ठीक है। 279 पेज का, इसमें तुमको वॉल्यूम वन टू थ्री फोर सब कुछ इसमें तुमको दिख जाएगा। इसको डाउनलोड कर लेना और आराम से तुम इसको नेक्स्ट नेक्स्ट करके देखते रहना, ठीक है। तुमको समझ में आ जाएगा कि भाई तुमको इससे पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए, उसके डिसीजन ले लेना। चलो ये रेफरेंस बुक का हो गया। उसके बाद फिर हम लोग फार्माकोलॉजी के रेफरेंस बुक की बात करते हैं तो आपको रैंग एंड डेल से पढ़ना चाहिए, केडीटी से पढ़ना चाहिए और एनाटॉमी फिजियोलॉजी तुमको टोटोरा से पढ़ना चाहिए, या फिर अनलॉक जीपैट बुक से, क्योंकि लिखा ही हमने इससे, तो तुम्हारी मर्जी है कि तुम किससे पढ़ते हो। फिर हम लोग रेफरेंस बुक की बात करते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए। <clears throat> ऑर्गेनिक और मेडिसिनल केमिस्ट्री के लिए तुम्हारे पास विल्सन गिसवोल्ड है, मॉरिसन बॉयड है। स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए तुम्हारे पास पाविया है, पाविया से क्वेश्चन उन लोग बनाते हैं ऑब्वियसली, तो अनलॉक जीपैट बुक से भी तुम्हारा वो क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। पाविया में मिस्टेक था, सेम मिस्टेक जीपैट के इस बार क्वेश्चन में आया और उसको हमने चैलेंज किया था और हमारा चैलेंज एक्सेप्ट हुआ, मतलब पाविया में करेक्शन की जरूरत है, ठीक है, अभी हो जाएगा वो। फिर उसके बाद फिर आता है स्कूग एनालिसिस के लिए दो दो बुक पढ़ना पड़ेगा। उसके फिर फार्माकोग्नोसी के लिए तुमको कोखाटे पढ़ना चाहिए, तुमको ये टी ई वैलिस पढ़ना चाहिए। देखो ये बुक के बारे में बहुत कम लोगों को पता है टी ई वैलिस, लेकिन बेहतरीन बुक है। जितने भी माइक्रोस्कोपी पूछे जाते हैं ना वो इससे पूछे जाते हैं आपको अनलॉक जीपैट। इन सब का पूरा टेबुलर फॉर्म में everything is there in your unlock GPAT book, ठीक है। तो अब हमारे पास ये ऑप्शन है कि हमको कॉम्पिटिटिव बुक पढ़ना है या फिर रेफरेंस बुक पढ़ना है। कॉम्पिटिटिव बुक पढ़ोगे तो वन ईयर में तुम आसानी से सारे चीजों को कवर कर सकते हो। मतलब ये कि अनलॉक जीपैट बुक यदि तुम पढ़ते हो, बाकी कोई भी कॉम्पिटिटिव बुक पढ़ो, सब बुक अच्छे होते हैं अपने आप में, लेकिन अनलॉक जीपैट बुक थोड़ा सा महँगा है, ठीक है। इसका एमआरपी आता है बत्तीस सौ, जिसमें तुम्हारे को डिस्काउंट चलते रहते हैं। तो ये तेईस सौ से पच्चीस सौ के बीच में वेबसाइट से ऑर्डर करोगे तो अभी मिल रहा है, और ये वीडियो तुम दो साल बाद देख रहे हो तो इसका प्राइस तो डेफिनेटली बढ़ जाएगा। तो बहुत लोग को लगता है कि भाई ये बुक महँगा है, महँगा इसलिए है भाई इसमें पूरा पाँच बुक है, ठीक है, इतने सारे बुक है, और इससे सारी चीजें कवर इसलिए हो जाती है कि इसमें तुमको थ्योरी भी मिलेगा, इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मिलेगा, इसमें टॉपिक वाइज एमसीक्यू भी मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद फिर इतने ही सारे वेल एजुकेटेड ऑथर्स आपको लिखे हुए हैं, तो ये पढ़ोगे यार तो तुम्हारे को अच्छा हो जाएगा। सैंपल एम्पल देख करके तुम डिसाइड कर लेना, ठीक है। कैसे ऑर्डर कर सकते हो बुक को, वहीं पर से वेबसाइट में जाना, जो भी चीज है आपको ऑर्डर करनी है, ये कोर्सेस में जाना, doctor P K classes dot com में, और यहाँ पर जा करके ये जाना है यहाँ पर। अब आता है, कुछ लोग कॉलेज जा रहे हैं फिर जॉब कर रहे हैं, उसका बहाना देते हैं कि भाई हमें तो टाइम नहीं मिल रहा है, छुट्टी के दिनों को तुम छुट्टी मना रहे हो और स्टडी नहीं कर रहे हो। तो इन तीनों में सिंक करना है तुमको। कॉलेज या फिर जॉब में जा रहे हो तो जो भी लाइव क्लास है उसको तुमको करना चाहिए एटलीस्ट। जितना भी छुट्टी का दिन है उसमें लाइव क्लास के अलावा कम से कम तुमको फोर टू सिक्स आवर्स की एक्स्ट्रा स्टडी चाहिए, बाकी सब काम धाम छोड़ दो और सेल्फ स्टडी तो तुम करो, तभी आगे जा पाओगे। उसके बाद फिर हमारे पास क्या हो गया, ये वाला हो गया भैया सेमेस्टर है तो कैसे करूं, ये तो हो गया प्रीवियस ईयर हो गया। सेल्फ स्टडी के लिए बेस्ट बुक भी हमने बता दिया कि या तो तुम रेफरेंस बुक पढ़ो, पढ़ सकते हो, या फिर अनलॉक जीपैट पढ़ो, या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का बुक पढ़ सकते हो तुम, यदि तुमको अनलॉक जीपैट बुक से अच्छा मिल जाता है तो कंपेयर कर लो एक बार। फिर आता है रेगुलर असेसमेंट टेस्ट। तो अब तुम जो भी पढ़ रहे हो तो तुम्हारे को रेगुलर असेसमेंट करना है, टेस्ट करना है, तो जो भी हमारे कोर्सेस अवेलेबल है उस सब में आपको मल्टीपल टाइप के टेस्ट मिलते हैं, आपको वीकली टेस्ट मिलता है, आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिल रहा है, और आपको यदि मतलब फुल लेंथ टेस्ट चाहिए तो वो भी हमारा फिफ्टींथ अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। तो आपको जैसा टेस्ट चाहिए वैसे हमारे पास चार टाइप के वहाँ पर टेस्ट मौजूद है। इवन डीआई वगैरह का प्रिपरेशन करोगे तो डीआई का भी टेस्ट उसी में इंक्लूडेड है आपका ब्रह्मास्त्र 2025, 26, 20 कोई भी ब्रह्मास्त्र ले रहे हो सब में चार टाइप के टेस्ट सीरीज हमारे अवेलेबल है, ठीक है। अब चाहिए आपको भाई, आपको कोचिंग करना है कि नहीं करना है, ये कंप्लीटली आपका डिसीजन है। यदि तुम कोचिंग कर रहे हो तो उसमें कोचिंग का 50% रोल है, 50% रोल तुम्हारा है, और पढ़ कौन रहा है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो 50% तो भाई तुमको मेहनत करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं कि कोचिंग में पढ़ा दिया तुमने सुन लिया खत्म हो गया, ठीक है, तुमको पढ़ना पड़ेगा। और कई बार तो लोग कोर्स ज्वाइन कर लेते हैं, उसके बाद फिर एक महीने बाद दो महीने बाद देखते हैं, तब उनका नींद उठता है कि हाँ भाई मुझे देखना है, बहाने वही मारते हैं कि भाई मुझे तो टाइम ही नहीं मिल रहा है। अरे भैया अपने करियर के लिए टाइम नहीं मिल रहा है, फिर बाद में रोते फिरोगे। तो इसलिए तुम डिसाइड कर लो तुमको कोचिंग करनी है नहीं करनी। यदि तुमको कोचिंग करनी है तो सारे क्लासेस अटेंड करो कोचिंग के, ठीक है। और डेफिनेटली कोचिंग करोगे यार तो तुमको इतने वेल एजुकेटेड टीचर्स पढ़ा रहे हैं ऐसे लोग, तो आपको उसका फायदा तो मिलेगा। और ऑनलाइन कोचिंग करनी है फिर ऑफलाइन, देखो भाई जी पैट में ना ऑनलाइन कोचिंग ही चलता है, ऑफलाइन नहीं चलता। रीजन इज दैट, अब यहाँ पर देखोगे ये एजुकेटर्स का भी मैं प्रोफाइल दिखाऊंगा, तो इनको तुम एक जगह इकट्ठे ऑफलाइन में कर दोगे तो ऑफलाइन में Pharmacy के कितने बच्चे आ जाएंगे, पचास या फिर सौ, पचास या फिर सौ बच्चों से हम लोग तो एक लाख दो लाख रुपए फीस ले नहीं सकते हैं, कोई देगा भी नहीं। तो इनके सबका सैलरी कैसे जाएगा? और अच्छे टीचर्स हैं, उनको अच्छा सैलरी नहीं दोगे तो कोई अच्छा थोड़ी पढ़ाएगा, कोई नहीं पढ़ाएगा, सबको अच्छा पैकेज चाहिए होगा। तो इसलिए इसमें जो है ना हमेशा प्रीफर किया जाता है ऑनलाइन, और ऑनलाइन ही बेस्ट है जीपैट में। अच्छा फैकल्टी की बात करेंगे, हमारे पास जो है उसमें इंडिया के बेस्ट फैकल्टी है, एकदम मैं बोलता हूँ कि इंडिया के बेस्ट फैकल्टी है, अदरवाइज तुम कंपेयर कर लेना प्रोफाइल, ठीक। तो यहाँ पर हमारे पास है doctor Tania ma'am, NIPER Mohali से गोल्ड मेडलिस्ट है, एक्सपीरियंस फोर इयर्स का है, NIPER JEE all India rank two, GPAT all India rank four, NET qualified दो बार, ठीक है, जिसमें हाईएस्ट रैंक ट्वेंटी है, गेट क्वालिफाइड दो बार, उसके बाद DST inspire fellowship, paper published है सेवेंटी, इसके अलावा जॉन हॉपकिंस का exam, टाइफर का exam निकाला हुआ है मैम ने, और गवर्नमेंट पेटेंट एजेंट भी है, और उनका कोर्स भी चल रहा है पेटेंट एजेंट का। यदि पास आउट हो B. Pharm तो वो कोर्स कर सकते हो तुम लोग। फिर doctor Shashank Tiwari sir NIPER Raebareli से गोल्ड मेडलिस्ट है, न्यूजीलैंड से पीएचडी है, मासे यूनिवर्सिटी से, ठीक है, वहां पर उनको फेलोशिप मिला हुआ था, फाइव ईयर का एक्सपीरियंस है, चार बुक लिखा हुआ है, NIPER GPAT 2014 क्वालिफाइड है, और उसके बाद अभी बहुत रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट में फैकल्टी है, ठीक है, अभी N I R F ranking under ten है उनके इंस्टीट्यूट का। चलो फिर doctor Devendra Kodati sir, he is from Birla Institute of Technology, experience fourteen year का, देवा इज माई बैचमेट, हम लोग साथ में पढ़े हैं, इलेवन बुक्स लिखा है, फार्माकोलॉजी और एचएपी की सारी बुक्स लिख डाला है।
22 पेपर्स है 104 रैंक है गेट में, NIPER और गेट क्वालिफाइड है 2007 और 6 में। उसके बाद फिर फेलोशिप यूजीसी वाला अवार्ड हुआ था। फिर जॉन सर है बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, हमसे चार साल सीनियर सर को 18 साल का एक्सपीरियंस है, उन्होंने छह बुक लिखा हुआ है, paper published 20, GATE 2004 qualified, GRE TOEFL qualified है सर, एलिजिबल थे इंटरनेशनल फेलोशिप के लिए, but due to some conditions वो नहीं गए यूएसए, अपने फैमिली को उनको देखना था। फिर मेरे को जानते ही हो, मैं भी बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से हूँ। उसके बाद मेरे को 14 ईयर का एक्सपीरियंस, मैंने टोटल 20 बुक्स लिखे हैं और पेपर मेरे 21 है, एक पेटेंट है, गेट NIPER 2007 इंस्टीट्यूट एसआरएफ मिला हुआ था, जो बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी का एंट्रेंस होता है पीएचडी का, उसमें मैं टॉपर था इंडिया लेवल पे, ठीक है। उसके बाद बुक देखोगे तुम लोग को तो ये 2012 में हमने ये बुक लिखा हुआ था, ठीक है, जीपैट क्रैकर तुमने पढ़ा होगा, इसमें मैं को ऑथर। अब क्या हो गया, अब तुम्हारे को unlock GPAT book is better, क्योंकि वो थोड़ा सा पुराना पैटर्न हो गया, ठीक है। तो अब नए पैटर्न से स्मार्ट स्टडी करनी है तो उसके लिए आपके पास अनलॉक जीपैट बुक है। वो बुक भी अच्छी है, बहुत लोग उसके नाम से मेरे को जानते हैं, ठीक है। तो उसी में से ये ये अनलॉक जीपैट और वो भी, ये 20 बुक में से दो बुक वो भी है। तो I hope आपको सारी चीजें मैंने बहुत अच्छे से बता दी है, सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। स्टिल आपको कोई कंफ्यूजन होगा तो आप हमारे वेबसाइट पे जाना, डॉक्टर PK classes पे, यहाँ पर कॉन्टेक्ट अस लिखा हुआ है, इसमें क्लिक कर देना और डायरेक्टली मेरे से तुमको व्हाट्सएप में कनेक्ट करेगा, तुम अपने जो भी डाउट्स है उसको पूछ सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, thank you so much.